दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Electrical Pariksha में। आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त होने वाली है, क्योंकि इसमें Uppcl JE का जो ट्रेंडिंग टॉपिक है Correct Incorrect question और No Not वाले क्वेश्चन को मैं आपकी लेकर के आया हूँ। ये हमारा सेकंड लेक्चर है। इससे पहले भी No Not के फर्स्ट लेक्चर में आपको अपलोड कर ही चुका हूँ और आपने उसको बहुत ज़्यादा सपोर्ट भी किया, पसंद भी किया है और आपके द्वारा उसमें कमेंट किया गया है सर कि इसको जो है इस सीरीज को कंटिन्यू करते जाइए। तो मैं आपको प्रत्येक टॉपिक के No Not वाले क्वेश्चन, Correct Incorrect वाले क्वेश्चन कराने वाला हूं। तो वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक और शेयर करने के साथ साथ चैनल को subscribe करके हमें सपोर्ट कीजिएगा, जिससे कि मैं हर टॉपिक के आपको ये वाली वीडियो के आपको प्रोवाइड करा सकूं। तो चलिए यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं अपना लेक्चर सेकंड। लेक्चर सेकंड आपका है पहला क्वेश्चन, देख सकते हैं। देखो इस क्वेश्चन को आपको इस क्या करना है, खेलो और सीखो वाली प्रतियोगिता यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है कि इसमें आपको 10 क्वेश्चन मिलेंगे। 10 में से आपको 8 क्वेश्चन से ऊपर के ऊपर Correct यदि आपके जाते हैं तो आपकी तैयारी बहुत अच्छी है और आपको और ज़्यादा रिवीजन करने की आवश्यकता है। साथ ही साथ इनके जिन स्टूडेंट के कम मार्क्स आते हैं तो उनको भी और ज़्यादा रिवीजन करने की आवश्यकता है। ये टॉपिक बहुत ही ज़्यादा मस्त है। तो देख सकते हैं पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर इसमें पूछा गया है, which one of the following statement regarding the two transistor model of P N P N four layer devices is correct. देखो यहाँ पर क्या है, ये फोर लेयर डिवाइसेस क्या होती है, पी एन पी एन ये एक प्रकार का थायरिस्टर है, ठीक है। अब थायरिस्टर के ट्रांजिस्टर मॉडल से क्वेश्चन पूछा गया, पूछा गया है कि ये जो ट्रांजिस्टर मॉडल है इससे हम उसकी कौन सी करेक्टरिस्टिक्स को जो है डिफाइन करता है या एक्सप्लेन करता है। तो पहला ऑप्शन है हमारा कि पूछ रहा है कि जो ट्रांजिस्टर मॉडल है it explain only turn on portion, क्या ये केवल टर्न ऑन पोर्शन को हो एक्सप्लेन करता है। बी ऑप्शन पढ़ लेते हैं। बी ऑप्शन में कहा है it explain only turn off process only, ये केवल टर्न ऑन प्रोसेस को एक्सप्लेन करता है। सी ऑप्शन पूछ रहा है explain only negative region portion of the device characteristic, क्या ये करेक्टरिस्टिक केवल नेगेटिव रीजन को एक्सप्लेन करता है। और डी ऑप्शन है it explain all region of the devices characteristic. तो आपने आप, आपकी बुकों में पढ़ा होगा कि जो एस सी आर का या थायरिस्टर का टू ट्रांजिस्टर मॉडल होता है तो ये क्या करता, किस किस रीजन को यहाँ पर एक्सप्लेन करता है। तो आपको इस प्रकार यहाँ पर आपका थायरिस्टर मैं बना देता हूँ, इस प्रकार होता है। तो इसको जो है टू ट्रांजिस्टर मॉडल में यहाँ पर चेंज कर लिया जाता है। एक यहाँ पर ट्रांजिस्टर हो जाता है हमारा पी एन पी और एक हो जाता है हमारा एन पी एन। इस प्रकार यहाँ पर देख सकते हैं पी एन पी और एक हो जाता है हमारा एन पी एन, ये इस प्रकार। तो ये यहाँ पर इसके गेट जुड़े हुए होते हैं।
ये बाहर की तरफ, ये यहाँ पर इसका वो हो जाता है, ठीक है। तो आई होप आपको यहाँ पर समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो ये क्या करता है, अब आपने आंसर अपना कर दिया होगा तो डी ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा दोस्तों। डी ऑप्शन क्या है, आंसर हो जाएगा कि ये डिवाइस के ऑल करेक्टरिस्टिक को क्या करता है, एक्सप्लेन करता है टू ट्रांजिस्टर मॉडल। इसकी अब एक्सप्लेनेशन में आपको लेकर के आया हूँ। एक्सप्लेनेशन में बहुत ही ज़्यादा अच्छे क्वेश्चन छुपे हुए हैं। Two transistor model of representation of a N P P N P N devices is complete representation to explain operation of devices both turn on और ऑफ प्रोसेस। ध्यान रखना, जो हमारा टू ट्रांजिस्टर मॉडल है वो टर्न ऑन और टर्न ऑफ प्रोसेस के पूरे की पूरी कंप्लीट एक्सप्लेनेशन को क्या करता है, कंप्लीट एक्सप्लेन करता है। अब इसको टू ट्रांजिस्टर मॉडल को इसने बताया है आगे, P N P N device can be thought of as a combination of one P N P transistor and another N P N transistor from the correct construction point of view. अगला क्वेश्चन आपसे पूछा कि एग्जामिनर की जो टू ट्रांजिस्टर मॉडल है वो किसके अकॉर्डिंग है, तो कंस्ट्रक्शन पॉइंट ऑफ व्यू से है। अब आपको ध्यान में रखना है किस किस के इक्विवेलेंट माना जाता है, पी एन पी और एन पी एन ट्रांजिस्टर के इक्विवेलेंट इसको माना जाता है। एक ट्रांजिस्टर हमारा पी एन पी होता है और एक ट्रांजिस्टर हमारा एन पी एन होता है। तो देखो जो हमारी इनर लेयर होती है इसको हम कनेक्ट मान लेते हैं इस प्रकार, ये हो जाता है हमारा टू ट्रांजिस्टर मॉडल। और इसी पे जो है हमारा हो जाता है यहाँ पर इनर वाले पर गेट हो जाता है, ठीक है। तो आई होप आपको यहाँ पर समझ में आ गया होगा, पूरा का पूरा एक्सप्लेनेशन आपके सामने रख दिया है, तो आपको बहुत ही अच्छा एक्सप्लेनेशन लगा होगा। अब हम चलते हैं दोस्तों अपने सेकंड क्वेश्चन की तरफ। यदि वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों आपकी स्क्रीन पर, इसमें पूछा गया है which of the following does not cause damage of an S C R. इसने कहा है एस सी आर के डैमेज होने का कारण नहीं है। तो पहला ऑप्शन है हाई करंट, दूसरा हाई टेम्परेचर राइज और बी यहाँ पर सी ऑप्शन ऊपर रख गया ये यहाँ पर बी होगा और ये यहाँ पर सी होगा, ध्यान रखेंगे, ठीक है। High rate of rise of current या high rate of rise of voltage, इनने कहा है कौन सा जो है कॉज नहीं है। तो आपका डी आंसर यहाँ पर हो जाएगा कि जो high rate of rise of voltage है ये ट्रांजिस्टर यानी कि एससीआर के डैमेज का रीजन नहीं है। दोस्तों क्वेश्चन 2014 में आईईएस में आया हुआ है, सभी के सभी क्वेश्चन इंपोर्टेंट है, तो डी ऑप्शन आपका राइट आंसर है। अब दोस्तों इसकी एक्सप्लेनेशन हम यहाँ पर पढ़ लेते हैं। एक्सप्लेनेशन में क्या कहा गया है, high rate of rise of voltage would not cause damage to the SCR. जो हाई रेट होती है वोल्टेज के राइज होने की, वो एससीआर को डैमेज नहीं करती है। क्या बोल रहा है आगे, it would simply make SCR turn on. ये क्या करता है, एससीआर को टर्न ऑन करता है विदाउट गेट सिग्नल के, बिना सिग्नल के ही क्या हो जाता है, एससीआर टर्न ऑन हो जाता है। और क्या है इसकी एक्सप्लेनेशन में, फॉर शॉर्टर ओवर करंट, थोड़ी सी ही ओवर करंट के लिए जंक्शन टेम्परेचर में एक्सीड रेटेड वैल्यू। जब हमारी ओवर करंट हो जाती है तो जंक्शन टेम्परेचर क्या हो जाता है, उसकी रेटेड वैल्यू से हाई हो जाता है, the device may get damage. I hope आपको यहाँ पर एक्सप्लेनेशन समझ में आई होगी। तो दूसरा क्वेश्चन हमारा हो जाता है यहाँ पर। अब चलते हैं दोस्तों हम तीसरे क्वेश्चन की तरफ। तीसरे क्वेश्चन में आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल रहा होगा क्या कहा गया है, which one of the following statement is correct. इसने पूछा है कौन सा स्टेटमेंट हमारा यहाँ पर करेक्ट है, करेक्ट के बारे में पूछा है। The turn off time of converter grade SCR normally in the range of, ध्यान रखना एक हमारा कन्वर्टर ग्रेड एससीआर होता है, एक इन्वर्टर ग्रेड एससीआर होता है। मैं आपको पहले ही बता देता हूँ, दो एससीआर होते हैं, एक हमारा कन्वर्टर ग्रेड का होता है, एक होता है इन्वर्टर ग्रेड का। अब कन्वर्टर ग्रेड का जो टर्न ऑफ टाइम है उसकी रेंज यहाँ पर पूछ रहा है, तो ध्यान रखेंगे जिसका टर्न ऑफ टाइम स्लो होगा वो हमारा कन्वर्टर ग्रेड का कहलाएगा और जिसका फास्ट होगा वो हमारा कहलाएगा इन्वर्टर ग्रेड का। तो जिसका टर्न ऑफ टाइम स्लो होगा वो होगा हमारा कन्वर्टर ग्रेड का एससीआर, ठीक है, जिसका फास्टर होगा वो होगा इन्वर्टर ग्रेड का एससीआर। तो जो कन्वर्टर ग्रेड के एससीआर होते हैं उनकी जो टर्न ऑफ टाइम की रेंज होती है वो हमारी होती है 50 से लेके 200 माइक्रो फैरड, यानी कि स्लो टर्न ऑफ टाइम होता है कन्वर्टर ग्रेड के एससीआर का। तो आपका बी आंसर दोस्तों यहाँ पर हो जाएगा। आई होप आपने भी आंसर अपना कॉपी में टिक कर लिया होगा। तो देखो यहाँ पर बी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। 2004 में आया हुआ क्वेश्चन है, ऑप्शन बी हमारा करेक्ट है। अब यहाँ पर इसकी एक्सप्लेनेशन पढ़ लेते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। SCR with slow turn off time यानी कि 50 से लेकर 200 microfarad is known as converter grade. क्या क्या कहलाएगा हमारा, known as converter grade SCR. ध्यान रखेंगे स्लो टर्न ऑफ टाइम यानी कि 50 से 200 माइक्रो सेकंड का जो हमारा टर्न ऑफ टाइम का एस सी आर होगा वो कहलाएगा हमारा converter grade S C R. While the S C R with fast turn off, जब S C R fast turn off होता है, टर्न ऑफ टाइम होता है लगभग 3 से 50 micro second are known as inverter grade S C R. I hope आपको यहाँ पर एक्सप्लेनेशन समझ में आई होगी। तो क्या कहलाएगा हमारा? इन्वर्टर ग्रेड एस सी आर कहलाएगा। Converter grade S C R are cheaper than inverter grade S C R. आपको एक क्वेश्चन ये भी पूछ लेगा, एग्जामिनर पूछेगा कौन सा सस्ता होता है, which of the following cheaper, inverter grade S C R या converter grade S C R, both या नॉन ऑफ दी अबव। तो ध्यान रखेंगे converter grade S C R cheaper होता है इन्वर्टर ग्रेड एस सी आर की अपेक्षा। और इनका टर्न ऑफ टाइम ध्यान रखेंगे, इन्वर्टर ग्रेड का फास्ट होता है और कन्वर्टर ग्रेड का स्लो होता है। रेंज भी ध्यान रखेंगे। दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, जिससे हम आगे भी अपनी क्लास को कंटिन्यू कर सकें। दोस्तों अगला आपका क्वेश्चन चौथा है, पूछा है कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। ये स्टेटमेंट के बारे में हमें चार तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं, इनके बारे में विचार करना। अब ये स्टेटमेंट किसके बारे में ये देख लेते हैं। The turn off time of S C R can be reduce, यहाँ भी एस सी आर के टर्न ऑफ टाइम से रिलेटेड है। देखो टर्न एक होता है हमारा टर्न ऑन टाइम, एक होता है टर्न ऑन, दो टाइम होते हैं दोस्तों। दोस्तों आपको ध्यान में रखना होगा दो टाइम होते हैं, एक होता है टर्न ऑन, एक होता है टर्न ऑफ। ठीक है, तो जो टर्न ऑन होता है ये ऑफ से ऑन होने में जितना टाइम लगता है वो टाइम हमारा टर्न ऑन टाइम कहलाता है। समझ में आ गया आपके? ऑफ से ऑन आने में जितना समय लगता है एस सी आर को वो हमारा टर्न ऑन टाइम कहलाता है दोस्तों। दोस्तों टर्न ऑफ टाइम जो होता है ये ऑन से ऑफ होने में जितना टाइम लगता है दोस्तों एस सी आर को वो हमारा टर्न ऑफ टाइम कहलाएगा। अब ये क्वेश्चन टर्न ऑफ टाइम से पूछ रहा है, इसको हम कब रिड्यूज कर सकते हैं, कब रिड्यूज कर सकते हैं? तो पहला स्टेटमेंट है quick withdrawal of gate voltage, gate voltage को हटाने से। दूसरा हमारा स्टेटमेंट आपको देखने के लिए मिल रहा हुआ reducing life time by doping with gold, gold के साथ क्या करके डोपिंग, गोल्ड के साथ डोपिंग करके लाइफ टाइम को कम करके, applying a negative voltage pulse to the gate, ऑफ दीज स्टेटमेंट. तो इस स्टेटमेंट में से कौन सा करेक्ट करेक्ट पूछ रहा है, कौन कौन से करेक्ट हैं। वन टू थ्री पहला ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन वन टू और तीसरा ऑप्शन यहाँ पर है हमारा वन थ्री और डी ऑप्शन है टू थ्री। तो आपको ध्यान में रखना होगा दोस्तों, आप आंसर करिएगा अपना, पहले सोच लीजिए कौन सा आंसर आपका है, फिर मैं आपको इसकी एक्सप्लेनेशन की तरफ ले चलता हूँ दोस्तों। दोस्तों आई होप आपने अपना आंसर टिक कर लिया होगा। तो इसकी एक्सप्लेनेशन यह है कि जो आपका यहाँ पर डी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है, टू और थ्री स्टेटमेंट क्या है, सही है। या तो गोल्ड के साथ डोपिंग करके उसके लाइफ टाइम को रिड्यूस करके टर्न ऑफ टाइम को घटा सकते हैं। दूसरा, हम निगेटिव वोल्टेज अप्लाई करेंगे गेट पर, निगेटिव वोल्टेज अप्लाई करने से भी क्या हो जाता है, टर्न ऑफ टाइम रिड्यूस हो जाता है। तो आप ध्यान में रखेंगे टर्न ऑफ टाइम कब रिड्यूस हो जाता है, गोल्ड के साथ डोपिंग करके उसके लाइफ टाइम को कम करके, और गेट निगेटिव गेट पल्स अप्लाई करेंगे जब हम गेट पर, तब हमारा टर्न ऑफ टाइम भी रिड्यूस हो जाएगा। तो डी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, आपने भी आंसर कर दिया होगा। तो अब हम चलते हैं इसके एक्सप्लेनेशन की तरफ। देखो यहाँ पर ऑन टाइम जो हमारा टर्न ऑफ टाइम होता है, मैंने पहले ही आपको बताया था टर्न ऑन टाइम क्या, वही तो लिख रखा है, ऑन से ऑफ आने का जो टाइम होता है वो ही हमारा टर्न ऑफ टाइम होता है। एस सी आर के लिए पचास से लेके सौ माइक्रो सेकेंड यहाँ पर इसकी वैल्यू होती है। ठीक है, तो चलिए दोस्तों यहाँ पर हम चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। देखो ये स्टैंडर्ड वैल्यू यहाँ पर थोड़ी गलत हो रही है, इसको थोड़ा नेगलेक्ट करेंगे क्योंकि अभी इसके बारे में यहाँ पर कुछ भी वो नहीं है, इसको थोड़ा एक्स्ट्रा लिख लिया था क्योंकि हम यहाँ पर देख ही चुके हैंगे। देखो नॉर्मल वैल्यू तो आपकी टर्न ऑन टाइम की यही होगी, पचास से सौ micro second turn off time की वैल्यू पचास से पचास से आपने दो सौ पढ़ा था कन्वर्टर ग्रेड के लिए, पढ़ा था ना, पढ़ा था है ना, और इन्वर्टर ग्रेड के लिए कम पड़ा था थ्री से पचास माइक्रो सेकेंड, ये देख सकते हैं पीछे वाले क्वेश्चन में। लेकिन स्टैंडर्ड वैल्यू जब आपसे पूछेगा तो आपको पचास से सौ माइक्रो सेकेंड लगाना होगा कि एस सी आर का टर्न ऑफ टाइम कितना होता है, पचास से सौ माइक्रो सेकेंड होता है दोस्तों। ध्यान में रखना, कन्वर्टर ग्रेड के लिए पचास से दो सौ रेंज है, इन्वर्टर ग्रेड के लिए तीन से पचास माइक्रो सेकेंड है, और यहाँ पर जब एस सी आर के लिए पूछेगा तो पचास से सौ माइक्रो सेकेंड है। दोस्तों तीन क्वेश्चन आपके यहाँ पर कंप्लीट हो जाते हैं। आपको कन्फ्यूजन बिल्कुल नहीं रखना है, कन्फ्यूजन आप रखेंगे तो आपको एग्जाम में प्रॉब्लम आ जाएगी। दोस्तों अब हम चलते हैं अपने पांचवें क्वेश्चन की तरफ। इसमें कहा गया है consider the following statement, a four layer P N P N device. देखो four layer P N P N devices के बारे में पूछ रहा है, और क्या है यहाँ पर, having टू गेट लीड्स क्या है, एक 4 लेयर PNPN डिवाइस है जिसमें कि दो गेट कितने हैं, दो गेट हैं, can be turned on by applying. अब हमारे पास में एससीआर की कितनी लीड होती हैं, तीन होती हैं, लेकिन हमें एक 4 लेयर डिवाइस होती है जिसकी क्या होती हैं, दो गेट होते हैं, एक एनोड और एक कैथोड होता है, यानी कि गेट की संख्या दो होती है। अब उस डिवाइस को हम कैसे ऑन कर सकते हैं इसके बारे में पूछ रहा है। तो पहला स्टेटमेंट है positive current pulse to the cathode gate, यानी कि जो हमारा कैथोड गेट होता है उसको पॉजिटिव करंट प्रोवाइड करके, या positive current pulse to anode gate, जो हमारा एनोड गेट होता है उसको पॉजिटिव गेट देकर, पॉजिटिव करंट देकर, negative current pulse to anode gate, anode को नेगेटिव दे करके। चौथा ऑप्शन है negative current pulse to the cathode gate, जो हमारा कैथोड गेट होता है नेगेटिव। तो दोस्तों आप अपना आंसर करेंगे पहले, फिर चलते हैं इसके एक्सप्लेनेशन की तरफ। इसमें पूछा गया है which of these statement are या इज करेक्ट, कौन कौन से स्टेटमेंट आपके करेक्ट हैं या कोई सिंगल भी करेक्ट है। तो option A 1 alone, option 2 1 and 3, option C 2 alone और ऑप्शन डी 2 एंड 4 एलोन। तो दोस्तों आपने अपना आंसर कर लिया होगा। चलिए हम चलते हैं इसके एक्सप्लेनेशन की तरफ। तो यहाँ पर आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, स्टेटमेंट 2 एंड 4 हमारे करेक्ट हैं। अब देख लेते हैं 2 स्टेटमेंट क्या है। इसमें कहा गया है कि जो स्टेटमेंट हमारा 2 है ये करेक्ट है, positive current pulse to the anode gate, जो हमारा एनोड गेट होता है उसको पॉजिटिव करंट देने से क्या हो जाता है, जो 2 गेट लीड डिवाइसेस होती है वो ऑन हो जाती है। चौथा option negative current pulse to the cathode gate, जो हमारा कैथोड गेट होता है उसको नेगेटिव करंट पल्स देने से ऑन हो जाता है। तो ध्यान रखेंगे जब 2 गेट डिवाइसेस के बारे में पूछा जाए तो किस कब ऑन हो जाएगा, जो एनोड गेट होता है उसको पॉजिटिव देंगे और कैथोड गेट होगा उसको नेगेटिव पल्स देंगे, तब हमारा ऑन हो जाता है। ठीक है, तो दोस्तों अब हम चलते हैं इसके एक्सप्लेनेशन की तरफ। बहुत ही अच्छी एक्सप्लेनेशन है। क्या कहा गया है, जो हमारा सिलिकॉन कंट्रोल स्विच होता है, देखो ये इसमें क्या होते हैं, होता एक एससीआर के तरफ ही होता है, is unilateral 4 layer 3 junction PNPN silicon devices with 4 electrode. देख ध्यान रखेंगे होता ही एससीआर की तरफ है तरह ही है, लेकिन इसमें दो गेट होते हैं, एक होता है हमारा एनोड गेट, एक होता है कैथोड गेट। ठीक है, और है बिल्कुल same to same S C R की तरह, यूनिलेटरल है, फोर लेयर पूछ सकता है एग्जामिनर। सिलिकॉन कंट्रोल स्विच में कैसी होता है? यूनिलेटरल है। कितने लेयर होती हैं? फोर लेयर होती हैं। कितने जंक्शन होते हैं? थ्री जंक्शन होते हैं। कौन कौन? P N P N silicon devices है। फोर इलेक्ट्रोड होते हैं। कितने इलेक्ट्रोड होते हैं? फोर। पहला होता है कैथोड, दूसरा होता है कैथोड गेट, चौथा होता है एनोड गेट और anode. It is a low power device compared with S C R. S C R की तुलना में लो पावर डिवाइसेस है। ध्यान रखेंगे दोस्तों, जो टू गेट की डिवाइस होगी वो सिलिकॉन कंट्रोल स्विच होगी हमारी। तो इसको ऑन कैसे कर सकते हैं? जो एनोड गेट होगा उसको के पॉजिटिव पल्ट पल्स देंगे और कैथोड गेट होगा उसको नेगेटिव देंगे। दोस्तों आई होप आपको एक्सप्लेनेशन समझ में आई होगी। अगले चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है, एक भी क्वेश्चन को आप स्किप मत कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, consider the following semiconductor devices. ये हमें कुछ सेमीकंडक्टर डिवाइसेस दी गई हैं, जैसे कि ट्रायक है, थायरिस्टर है और एम्पलीफाइंग गेट थायरिस्टर है। इनकी एक थायरिस्टर है दूस और जो तीसरा है हमारा एम्पलीफाइंग गेट थायरिस्टर है। इसमें कहा गया the correct sequence of these devices in increasing order of their D I upon D T capability. इन्होंने ना ये कहा है कि D I upon D T capability के अकॉर्डिंग आपको इंक्रीजिंग ऑर्डर लिखना है। पहले लो लिखना है जिसकी D I upon D T capability low होगी, फिर उसके बाद में हाई लिखना है, लो से हाई लेवल की तरफ चलना है। तो जो हमारा थायरिस्टर होता है इसकी जो D I upon D D T capability होती है वो हाई होती है, ठीक है। तो थायरिस्टर आ जाएगा हमारा यहाँ पर, यानी कि तीन जो नंबर तीन का है ये, ये दो नंबर आ जाएगा सबसे लास्ट में। अब इससे जा इससे कम होती है एम्पलीफाइंग गेट थायरिस्टर की, तो तीसरा आ जाएगा यहाँ पर और लो हो जाएगी यहाँ पर ट्रायक की, तो वन थ्री टू यहाँ पर सीरीज कॉम्बिनेशन बन जाएगा। दोस्तों आई होप आपने भी अपना आंसर कर लिया होगा। तो ए ऑप्शन आपका राइट आंसर है दोस्तों। वन थ्री टू क्या है, ये करेक्ट सीक्वेंस है D I upon D T capability increasing order. I hope आपको यहाँ पर समझ में आ गया होगा। दोस्तों यहाँ पर ए ऑप्शन आपका करेक्ट है। इसमें कहा गया है ट्रायक, एम्पलीफाइंग गेट थायरिस्टर और थायरिस्टर, ये क्या है, इंक्रीजिंग ऑर्डर है D I upon D T का। चलिए दोस्तों हम चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। इसमें क्या कहा गया है, इसमें कहा गया है consider the following, consider the following statement with regard to gate turn on, gate turn off thyristor. ये ध्यान रखेंगे, ये स्टेटमेंट जो दिए गए हैं वो सब जीटीओ के लिए दिए गए हैं, गेट टर्न ऑफ थायरिस्टर के। अब पूछ रहा है पहला statement, the turn off gain of the S E R is वो G G T O is large, जो हमारा जी टी ओ होता है उसका टर्न ऑफ गेन क्या लार्ज होता है। दूसरा स्टेटमेंट यहाँ पर आपको दिया गया है, इसमें कहा गया है large negative gate current pulses are required to turn off the gate. जो जी टी ओ होता है उसके लिए large negative gate current pulses required होती है टर्न ऑफ करने के लिए। तीसरा ऑप्शन बोल रहा है G T O has large reverse blocking capability. क्या जी टी ओ में लार्ज रिवर्स ब्लॉकिंग कैपेसिटी होती है, कैपेबिलिटी होती है? Which of the above statement are correct. Correct वाले स्टेटमेंट यहाँ पर पूछ रहा है। ऑप्शन ए में ओनली वन है, ऑप्शन बी में ओनली टू है, ऑप्शन सी में ओनली थ्री है, ऑप्शन डी में यहाँ पर वन टू थ्री, क्या तीनों ही सही है? तो आप अपना आंसर करिएगा दोस्तों, फिर इसके एक्सप्लेनेशन की तरफ हम चलते हैं। आई होप आपने आंसर कर दिया होगा। तो यहाँ पर आ, इसका जो आंसर हो जाएगा केवल टू स्टेटमेंट करेक्ट है, यानी कि यहाँ पर बी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, कि जो जीटीओ होता है गेट टर्न ऑफ थायरिस्टर होता है, इसको ऑफ करने के लिए लार्ज नेगेटिव करंट की रिक्वायरमेंट होती है गेट पर। कैसी? लार्ज नेगेटिव करंट कहाँ पर? गेट पर अप्लाई करने की आवश्यकता होती है, तब ये जाकर टर्न ऑफ होता है। पढ़ सकते हैं। अब यहाँ पर जीटीओ के बारे में जितने भी जो गेट टर्न ऑफ थायरिस्टर होता है उसके बारे में सभी पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। देखो यहाँ पर जो जीटीओ होता है ये एससीआर की तरह ही होता है। Four layer three junction semiconductor device with three external terminal. ध्यान रखेंगे जो हमारा एस सी एस था उसमें कितने टर्मिनल थे? फोर टर्मिनल थे, जिसमें हमारा एनोड, कैथोड और टू वहाँ पर गेट थे। एक एनोड, एनोड गेट, एक था कैथोड गेट। ध्यान रखेंगे, ठीक है दोस्तों। थ्री जंक्शन, जंक्शन थ्री थे, यानी कि दोनों की दोनों डिवाइस एस सी आर की ही तरह है। फोर लेयर है, थ्री जंक्शन है, बस अंतर क्या है, टर्मिनल का है। एस सी एस में फोर टर्मिनल है और जी टी ओ में यहाँ पर थ्री एक्सटर्नल टर्मिनल है। G T O like an S C R can be turn on by applying a positive gate signal. ध्यान रखना, एग्जामिनर डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है कि जब हमें जी टी ओ को क्या करना है, ऑन करना है, तो देखो ऑन होता है किससे, पॉजिटिव। मैं ध्यान में देखो आपको वो लिख दे रहा हूँ यहाँ पर गेट से, पॉजिटिव गेट, जब पॉजिटिव पल्स देंगे गेट को तब ये ऑन हो जाता है। ऑफ कब होता है, जब हम गेट को नेगेटिव वोल्टेज दे देते हैं। आई होप यहाँ पर आपको समझ में आ रहा होगा। तो यहाँ पर पढ़ लेते हैं।
GTO like an SCR can be turned on by applying a positive gate signal. Positive gate signal को अप्लाई करने पर टर्न ऑन हो रहा है, जबकि however a GTO can be turned off, यहाँ पर देख सकते हैं GTO can be turn off by a negative pulse apply to the gate. Gate पर नेगेटिव पल्स अप्लाई करेंगे तो ऑफ हो जाएगा, और जब गेट पर पॉजिटिव पल्स दे रहे हैं तो ऑन हो जाता है। It has improved switching characteristic GTO devices. जो turn off gate turn off thyristor जो होता है उसकी स्विचिंग करैक्टरिस्टिक इंप्रूव हो जाती है। नाउ यूज्ड इन, अब इसको किसमें यूज कर सकते हैं, हाई परफॉर्मेंस ड्राइव सिस्टम। जो हमारी हाई परफॉर्मेंस ड्राइव सिस्टम होती है उसमें हम जीटीओ को यूज कर सकते हैं। और सेकंड है for traction purpose and adjustable frequency inverter drive में भी इसको हम यूज कर सकते हैं। तो ध्यान रखेंगे जीटीओ को कहाँ कहाँ पर यूज कर रहे हैं, जो हाई परफॉर्मेंस ड्राइव होते हैं उनमें यूज कर रहे हैं, और साथ ही साथ जो ट्रैक्शन पर्पज और एडजस्टेबल फ्रिक्वेंसी इन्वर्टर ड्राइव में इसका यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों आई होप आपको एक्सप्लेनेशन बहुत अच्छी लग रही हो। एक एक क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, स्किप मत करिएगा, नहीं तो आपका नुकसान यहाँ पर हो जाएगा। आपको क्वेश्चन का लेवल यहाँ पर पता कराना है मुझको, किस प्रकार के आपके क्वेश्चन यहाँ पर बनेंगे। दोस्तों क्वेश्चन नंबर एट आपकी स्क्रीन पर यहाँ पर दिख रहा होगा, तो यहाँ पर देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर एट में क्या दे रखा है, देख सकते हैं। पूछ रहा है कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, आपको कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं। BJT has lower power losses than MOSFET, ये तो बात इनकी ठीक है। जो बीजेटी में पावर लॉसेस होते हैं वो मॉसफेट की अपेक्षा कम होते हैं। MOSFET have lower power loss than IGBT, ये गलत स्टेटमेंट है। मॉसफेट में जो पावर लॉसेस होते हैं वो आईजीबीटी से ज़्यादा होते हैं। SCR have lower power losses than MOSFET, ये बात ठीक है। यानी कि आपके तीनों स्टेटमेंट क्या ठीक है। पूछ रहा है which of these statement are correct, तो वन ये हमारा ये गलत हो रहा है, टू, टू स्टेटमेंट लोअर ये गलत है, टू स्टेटमेंट गलत है आपका। MOSFET have lower power losses ये गलत है। दूसरा स्टेटमेंट दोस्तों, दोस्तों यहाँ पर गलत है, पहला सही है और तीसरा यहाँ पर स्टेटमेंट सही है। वन और थ्री यहाँ पर स्टेटमेंट ठीक है। अब इसमें देख लेते हैं किसमें है, वन और थ्री डी ऑप्शन में आपको देखने के लिए मिल रहे होंगे, तो डी ऑप्शन आपका करेक्ट है। यहाँ पर डी ऑप्शन आपका करेक्ट सीक्वेंस है। तो चलिए हम देखते हैं इसकी एक्सप्लेनेशन पढ़ लेते हैं। एक्सप्लेनेशन में आपको बहुत ही अच्छे यहाँ पर बताया गया क्या क्या इसकी प्रॉपर्टी है। डी ऑप्शन आपका राइट है। अब एक्सप्लेनेशन में क्या है दोस्तों, दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है MOSFET have lower switching losses. देखो जो स्विचिंग लॉसेस होते हैं वो तो मॉसफेट में लो होते हैं, लेकिन जो कंडक्टिव लॉसेस होते हैं वो हायर होते हैं। ठीक है, ध्यान रखना।
जो स्विचिंग लॉसेस है, दो प्रकार के लॉसेस होते हैं, एक स्विचिंग हो गया और एक हो गया हमारा यहाँ पर कंडक्टिव। तो स्विचिंग लॉसेस तो लो हैं, लेकिन कंडक्टिव लॉसेस की बात चल रही है क्वेश्चन में, तो ये होते हैं higher. BJT has lower switching losses, ध्यान रखना लोअर स्विचिंग लॉसेस है बीजेटी में, बट लेस वो सॉरी यहाँ पर बीजेटी में जो होते हैं हाई स्विचिंग लॉसेस हैं। क्या है, BJT have high switching losses but less conductive losses. तो यहाँ पर ध्यान रखेंगे मॉसफेट में कंडक्टिव लॉसेस कैसे थे, कंडक्शन लॉसेस हाई थे, जबकि बीजेटी में क्या है, ये लो है। IGBT have lower switching losses than BJT. तो ये क्रम बनेगा आपका यहाँ पर, thus power loss in increasing order, ये पावर लॉसेस का इंक्रीजिंग ऑर्डर है। सबसे कम पावर लॉसेस एससीआर, फिर बीजेटी, फिर आईजीबीटी, फिर आईजीबीटी और फिर आ जाएगा हमारा मॉसफेट। क्या आ जाएगा, मॉसफेट। तो ये आपका यहाँ पर इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखे हुए हैं। तो आई होप यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों। दोस्तों ये सीरीज बहुत ही अच्छी है, आपके सपोर्ट के बिना ये बहुत ही कम ऐसा कम असंभव है। तुम ध्यान रखना इसको, इस सीरीज को सपोर्ट जरूर करना, तो आपका सपोर्ट हमारे साथ बना रहे। इसीलिए आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करिएगा। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं the current sequence of given device, correct sequence लिखना, करंट नहीं है, correct sequence of given device in the decreasing order of their speed operation. ध्यान रखना यहाँ पर किसका डिक्रीजिंग ऑर्डर, सबसे पहले देखो हमें हाई लिखना है, ये ध्यान रखना किस ऑर्डर में लिखवा रहा है, फिर उसके बाद लो स्पीड वाला लिखना है। तो सबसे ज़्यादा जो ऑपरेशन की स्पीड होती है वो हमारी मॉसफेट की होती है, मॉसफेट सबसे ज़्यादा स्विचिंग स्पीड इसकी होती है। पावर लॉस तो इसमें हाई होते हैं दोस्तों, लेकिन यहाँ पर मॉसफेट में जो स्विचिंग स्पीड होती है वो सबसे हाई होती है, स्विचिंग स्पीड सबसे हाई, ठीक है। अब हम इसके बाद में अब देख सकते हैं ऑप्शन ए में सबसे पहले पावर बीजेटी, फिर आईजीबीटी, फिर एससीआर और डी ऑप्शन में हमें मॉसफेट पहले नंबर पे मिल रहा है। तो हम देख सकते हैं हमें बस एक ही स्टेटमेंट पढ़ने की ज़रूरत है कि मॉसफेट में स्पी-, ऑपरेशन स्पीड सबसे हाई होती है, फिर आईजीबीटी, फिर बीजेटी, फिर एससीआर। तो ये क्या है आपका यहाँ पर डिक्रीजिंग ऑर्डर है ऑपरेशन का, सही है। चलिए मिलते हैं अब अगले क्वेश्चन यहाँ पर चलते हैं दोस्तों। अभी तो एक क्वेश्चन और रह गया है, तो इसके एक्सप्लेनेशन की तरफ यहाँ पर चलते हैं दोस्तों। यहाँ पर एक्सप्लेनेशन आपको दिख रहा होगा, एक्सप्लेनेशन में है IGBT is inherently faster than power BJT. Power BJT से तो ये क्या है, फास्टर स्पीड है। However switching speed is IGBT is inferior to MOSFET. MOSFET से क्या होती है, कम होती है दोस्तों। दोस्तों यहाँ पर आपको इसकी एक्सप्लेनेशन बहुत ही अच्छी लगी होगी। तो दोस्तों अब हम आ गए इसके टेन नंबर क्वेश्चन की तरफ। बहुत ही अच्छे क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिल रहे हैं, तो यहाँ पर पढ़ लेते हैं इस क्वेश्चन में क्या-क्या कहा गया है। जो हमारा consider the following statement, speed, ये स्टेटमेंट आपको चार दिए गए हैं, वन टू थ्री और फोर। इसमें कहा गया है speed of operation of MOSFET is more than operation of S C R. ये तो बात ठीक है, क्योंकि अभी हम पिछले क्वेश्चन में इसमें पढ़े थे कि जो मॉसफेट की ऑपरेशन स्पीड होती है वो एस सी आर से अधिक होती है, ठीक है। S C R has lower power loss than MOSFET. Next की चलते हैं तीसरे की तरफ, current in conducting state can easily be control through the gate in S C R. देखो एस सी आर में करंट जो होती है कभी भी यहाँ पर गेट से कंट्रोल नहीं होती है। तीसरा ऑप्शन देख सकते हैं, current in conducting state, conducting state में करंट जो होती है एस सी आर में बोल रहा है can be easily controlled, can easily be controlled through gate. Gate का तो कोई वो ही नहीं रहता है, जब एक बार टर्न ऑन हो जाती है डिवाइस उसके बाद में गेस, गेट का कोई भी इफेक्ट नहीं रहता। तो ये आपका तीसरा स्टेटमेंट गलत है दोस्तों। यहाँ पर देख सकते हैं अब जिस स्टेटमेंट, जिस ऑप्शन में यहाँ पर हमारा तीसरा, जिस भी ऑप्शन में तीसरा स्टेटमेंट होगा वो गलत हो जाएगा। जैसे चौथा है ये गलत हो जाएगा, सी ऑप्शन है ये भी गलत हो जाएगा। अब देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर अब रह गए हमारे दो ऑप्शन ए और बी, तो वन टू फोर यहाँ पर करेक्ट हो सकते हैं। देख सकते हैं MOSFET is not a current triggered device, ये बात ठीक है। जो मॉसफेट होता है ये वोल्टेज कंट्रोल डिवाइस होता है। ये यहाँ पर इसकी जो है ये डी ऑप्शन आपका, ये यहाँ पर स्टेटमेंट फोर आपका करेक्ट है दोस्तों, और पहला भी करेक्ट है। तो यहाँ पर आपके कॉम्बिनेशन ए ऑप्शन में मिल रहा है, वन और फोर किस में मिल रहा है, ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा दोस्तों कि जो मॉसफेट की ऑपरेशन स्पीड होती है वो एस सी आर से अधिक होती है, ये ठीक बात है। और मॉसफेट जो है ये करंट ट्रिगर्ड डिवाइस नहीं है, तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। आई होप आपको सीरीज में बहुत ही अच्छी लग रही होगी। दो हज़ार बारह में आई ई एस में आया हुआ क्वेश्चन है, ऑप्शन ए आपका राइट आंसर है। एक्सप्लेनेशन में क्या है, MOSFET is faster than S C R. देखो एग्जामिनर यही डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लेता है किसकी स्पीड हाई है, तो इसको स्किप मत करना, नोट करते हुए जाना। MOSFET is faster than S C R, ठीक है। S C R can be turn on simply by applying gate pulse, but once the S C R is fired it remain on even when triggering pulse is removed. ध्यान रखना जब एक बार एस सी आर ऑन हो जाता है तो गेट, गेट का क्या है, इस पर कोई इफेक्ट नहीं रहता है, और ये जब तक ऑन में रहता है जब तक ट्रिगरिंग पल्स को क्या कर दिया जाए, हटा लिया न जाए।
तीसरा ऑप्शन है field effect devices are controlled by electric field और वोल्टेज। जो फील्ड इफेक्ट डिवाइसेस होती हैं, फैट जो होता है, फैट की जितनी भी जेफेट हो गया, मॉसफेट हो गया, ये सब क्या है, वोल्टेज या इलेक्ट्रिक फील्ड कंट्रोल डिवाइसेस हैं। तो आई होप आपको यहाँ पर क्वेश्चन बहुत ही अच्छे लग रहे होंगे। नॉट और नो वाले क्वेश्चन बहुत ही अच्छे ज़बरदस्त हैं। तो यदि आप वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करने के साथ साथ चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा, हमको सपोर्ट कीजिएगा, जिससे कि हम आगे आपको ये सीरीज कंटिन्यू करते रहें। और ट्रैक्शन की भी वीडियो आपको डेली अपलोड होती रहती हैं। तो ट्रैक्शन का थ्योरी का लेक्चर आपको बस दो लेक्चर बाकी रह गए हैं, उसके बाद में आपका जो है वहाँ पर ट्रैक्शन कंप्लीट हो जाएगा। तो उसको भी आप सपोर्ट कीजिए। यदि आप उसको वॉच करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दे रखी है, आप वहाँ पर जाकर उसको वॉच कर लें। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, आने वाले UPPCL JE exam के लिए पूरी कंप्लीट वीडियो देखिएगा। यदि टाइम नहीं हो तो वॉच लेटर में डाल करके इसको बाद में देख लीजिए। चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार, आपका दिन शुभ हो।